दोस्तों, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके वजह से पूरी दुनिया चल रही है? हम चल रहे हैं, हमारा शहर चल रहा है, हमारा देश चल रहा है और ये पूरा विश्व चल रहा है। दोस्तों, वो है हमारा पेट। क्योंकि अगर पेट ना होता, अगर हमें भूख ना लगती तो हम कमाने नहीं निकलते, ना कोई काम करते, सब अपने अपने जगह पे पड़े रहते और ये पूरी दुनिया स्थिर होती एक जगह पे। दोस्तों, वो हमारा पेट है जिसके वजह से हम कमाने निकलते हैं ताकि अपना पेट भर सके, अपने फैमिली की पेट भर सके और उसी चीज़ को पूरा करने के लिए हम कमाने निकलते हैं, हम काम करते हैं, बिजनेस करते हैं, नौकरी करते हैं, तमाम तरह की चीज़ें जो होती है वो हम करते हैं। क्योंकि अगर आज भी मैं बताऊं कि अगर इंसान को भूख लगना बंद हो जाए, अगर आपको ही भूख ना लगे तो आप कुछ भी नहीं करोगे, आप घर पे बैठ जाओगे। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है जिसकी वजह से पूरा ब्रह्मांड चल रहा है। लोग यहाँ से वहाँ चल रहे हैं, चीज़ें यहाँ से वहाँ खिसक रही है। आज मैं आपसे बात कर पा रहा हूँ, आप मुझे YouTube पे देख पा रहे हो, मैं मैं कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड कर पा रहा हूँ, माइक लगाया है मैंने, मैंने कपड़े पहने हैं, मैंने घड़ी पहनी है और आपके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, नए नए बिजनेस से रिलेटेड वीडियो वीडियोस बना रहा हूँ। तो वो सब, ये सब क्यों है, ये सब तामझाम क्यों है? ये सब तामझाम है, सारी चीज़ें हैं सिर्फ एक चीज़ के लिए, वो है हमारा पेट, हमारा भूख। हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel SBC Business में। मैं हूं आतिश। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि आज मैं ये सारी बातें क्यों कर रहा हूं, बिजनेस से रिलेटेड बातें छोड़ के मैं ये सारी बातें क्यों कर रहा हूं। दोस्तों, मैंने कल YouTube पे एक वीडियो देखा, the Indian Indian story channel है, मैंने उस पर एक वीडियो देखा, मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशनल लगा, मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो गया उस वीडियो को देख के। मुझे लगा कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं आपके साथ शेयर करूं इस वीडियो को, आपके साथ साझा करना बहुत ज़रूरी समझा मैंने, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मैं क्यों बात कर रहा हूँ ये देश दुनिया की और ये पेट और भूख की? क्योंकि दोस्तों, हम जो भी कर रहे हैं, अगर आप अभी हमारे वीडियो देख रहे हो तो कहीं ना कहीं आपके अंदर इच्छा है कि मैं भी कुछ अच्छा बिजनेस करूं, मैं भी कुछ यूनिक करूं, कोई नया बिजनेस करूं, या आप कर रहे होंगे। क्यों? सिर्फ और सिर्फ अपने भूख, अपने पेट के लिए, ताकि आप अपने आप का पेट भर सको, अपने परिवार का पेट भर सको। दोस्तों, अपने परिवार का पेट भरने के लिए लोग अपने फैमिली, अपने घर, अपने गांव, शहर से दूर परदेश में जाकर काम करते हैं, विदेश तक जाकर काम करते हैं। क्यों? सिर्फ और सिर्फ अपना पेट भरने के लिए, अपने बच्चे को पेट भरने के लिए, अपने फैमिली को एक अच्छी परवरिश देने के लिए, अपने बच्चों को एक अच्छा परवरिश देने के लिए। दोस्तों, आज मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने जो वीडियो देखा, मेरा दिमाग चकरा गया, मैं बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर हुआ इस बच्चे से। एक बच्चे की कहानी, एक बच्चे की वीडियो है। आपने देखा होगा, आपने सुना होगा कि पिछले दिनों पटना के नौबतपुर में धीरेन्द्र शास्त्री, जो बाबा बागेश्वर के नाम से जाने जाते हैं, उनका प्रवचन का प्रोग्राम था, उनकी कथा थी वहाँ पे, जो लगभग शायद पाँच से छः दिन की थी नौबतपुर पटना में।
दोस्तों, वहाँ लाखों की तादाद में भीड़ उमड़ी थी। श्रद्धालु जो उन जो उनमें आस्था रखते हैं, श्रद्धा रखते हैं, वो वहाँ पहुँचे थे बाबा से मिलने, अर्जी लगाने, दर्शन करने। दोस्तों, आपको सिर्फ दिखा होगा कि बाबा को कोई रोक रहा है, बिहार नहीं आने देंगे, ये सारी चीज़ें देखी होगी आपने, या फिर आपने भीड़ देखा होगा कि किस कदर भीड़ उमड़ रहा था। लेकिन दोस्तों, जो बिजनेस करना चाहते हैं, जो व्यापार करना चाहते हैं, जिस जो इंसान बिजनेस माइंडेड है या फिर जिसे पैसे कमाने के लिए कोई रास्ता चाहिए, उसने उसमें रास्ता निकाला। इतने सारे भीड़ में मैं किस तरीके से क्या बिजनेस करके पैसे कमा सकता हूं, तो दोस्तों एक बच्चे ने रास्ता निकाला है। बाबा बागेश्वर के कथा में हवा मिठाई बेचता है। आप वीडियो देख सकते हो, जिसे हम कॉटन कैंडी बोलते हैं और बुढ़िया का बाल भी बोलते हैं। दिन के वो नौ सौ हज़ार रुपये आराम से कमाता है, बारह सौ रुपये आराम से कमाता है दिन के। ज़्यादा कमाता होगा, लेकिन मैं एक नॉर्मल जो उसने बताया वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप देख सकते हो, वीडियो देखो आप।
कितना कमाई हो जाता है एक दिन में लगभग?
हज़ार बारह सौ।
हजार बारह सौ हो जाता है। तो मतलब जो पाँच दिन का यहाँ पे कथा चल रहा है, कितना कमाई हो जाएगा लगभग पूरा मिला के?
हो जाएगा आठ नौ हज़ार।
आठ नौ हजार कमा लोगे? मतलब
इस बच्चे का कहना है, जब अंजलि ने इनसे पूछा कि आग आप सिर्फ यहाँ बेचने आए हो या फिर कहीं और भी, तो उसने बोला कि जहाँ जहाँ बाबा का कथा होता है मैं वहाँ बेचता हूँ। सोचो कि लाखों की भीड़ में, और ये ऐसा प्रोडक्ट है कॉटन कैंडी कि बच्चे से लेकर बड़े हर कोई खाते हैं। जब इनसे पूछा गया बच्चे से कि आखिर आपको पता कैसे चलता है कि बाबा का प्रोग्राम कहाँ कहाँ है,
तो कैसे पता चल जाता? हम लोगों को नहीं पता चलता कि बाबा कहाँ जाने वाले, तुमको कैसे पता चलता जाता है कि इसके बाद बाबा कहाँ जाएंगे?
फ़ोन से फ़ोन से
हाँ? कौन करता है फोन तुमको?
गूगल से।
अच्छा, गूगल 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 से बता रहे, गूगल।
तो उसने बोला मोबाइल से। मोबाइल से कैसे? तो उसने बोला गूगल से। गूगल से वो सर्च करके पता करता है कि बाबा का प्रोग्राम कहाँ कहाँ होने वाला है। और ये बच्चा यूपी का रहने वाला है, लेकिन जहाँ पे भी धीरेन्द्र शास्त्री का प्रोग्राम होता है वो उनके कथा में जाता है और उस जगह पर अपना बिजनेस करता है और अपनी फैमिली को खुशी खुशी चलाता है। दोस्तों, अगर आपके अंदर बिजनेस करने की चाहत है, इच्छा है, जज्बा है, जुनून है, तो आप कर सकते हो। इस छोटे से बच्चे का दिमाग देखो कितना शार्प है, कितना तेज है। इसने क्या दिमाग लगाया कि जो मैं मार्केट में घूम घूम के बेचूं, दिन में मैं दो सौ, पाँच सौ, पाँच सौ, सात सौ कमा पाऊंगा, वो एक दिन में मतलब एक हज़ार बारह सौ कमा ले रहा है, ज़्यादा ही कमाता होगा किसी दिन। दोस्तों, मुझे लगा ये स्टोरी आप तक ज़रूर पहुंचाना चाहिए कि आप भी अगर दिमाग लगाए, थोड़ा सोचे, तो बहुत ही बेहतर बिजनेस अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं जो आपको अच्छा लगे, जो आप कर सकते हैं। और बिजनेस करने में कभी भी शर्म नहीं करना चाहिए। कोई भी बिजनेस बड़ा या छोटा नहीं होता है। आप भी यूट्यूब पे खंगालिए, फेसबुक पे खंगालिए, गूगल पे खंगालिए, आप, आपको भी कोई ना कोई बिजनेस आइडिया ऐसा ज़रूर मिलेगा जो आपको पसंद है, आपको सूट करे। दोस्तों, ये स्टोरी दिखाना बहुत ज़रूरी था ताकि आप जाग सको। अगर आप सोच रहे हो तो सिर्फ सोचो नहीं, अपना कदम बढ़ा सको, आगे बढ़ सको।
तो इस वीडियो को, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट करके प्लीज़ बताइएगा ज़रूर। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी वीडियोस लेकर आऊँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मेरे चैनल पे मैं बहुत सारे बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस लेकर आता रहता हूं और अब आगे और भी कंटिन्यू वीडियोस आएंगे और साथ ही साथ मैं ऐसे और भी कहानियां, स्टोरीज लेकर आऊँगा जिससे आपको इंस्पिरेशन मिल सके, मोटिवेशन मिल सके आगे बढ़ने की। तो चलिए इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।